मेरी प्रेमिका दूसरे मर्दों के साथ सोना चाहती थी। द्वारा अर्पित छिकारा मार्च बाईस, एक बज के दो मिनट बजे। अंकित को लगा कि उसके और प्रेरणा के बीच सब कुछ ठीक चल रहा है, लेकिन एक दिन अचानक प्रेरणा ने अंकित से कहा कि वह इस रिश्ते को कोई नाम देने से पहले दूसरे मर्दों के साथ भी शारीरिक संबंध बनाकर देखना चाहती है। आई अंकित ने लव मैटर्स से अपनी खट्टी मीठी कहानी साझा की। प्रेरणा और मैं अपने स्कूल के दिनों से ही साथ थे। पिछले महीने तो हमने अपने रिश्ते की पांचवीं वर्षगांठ भी मनाई है। इन पाँच सालों में हमने एक मज़ेदार सेक्स जीवन जिया, एक साथ कई जगहें घूमे फिरे, कॉलेज की छुट्टियों में एक दूसरे से दूर भी रहे और वो समय भी बिताया जब परीक्षा के दिनों में पास रहते हुए भी बातें कम हो पाती थी। आए एक दिन प्रेरणा ने मुझे फ़ोन करके मिलने के लिए कहा। हमेशा की तरह हम कॉफ़ी के लिए उसके फ्लैट पर मिले। उसने मुझे बताया कि वो मुझसे और हमारे इस रिश्ते से कुछ दिनों के लिए ब्रेक लेना चाहती है। उस क्षण मैं अवाक रह गया। उसने मुझसे पूछा कि मैं ठीक तो हूँ ना। सच कहूँ तो मैं उसके फैसले से खुश नहीं था, लेकिन मैंने ये जाहिर नहीं होने। प्रेरणा अपने जीवन में सेक्स का अलग अलग तरीके से मज़ा लेना चाहती थी, इसलिए वह दूसरे मर्दों के साथ सोना चाहती थी। मेरे लिए बस एक लड़की काफ़ी थी, लेकिन शायद वो कुछ विविधता की तलाश में थी या अब तक उसने सिर्फ मेरे साथ ही सेक्स किया था। मेरे जीवन में भी वही एक लड़की थी जिसके साथ मैंने सब कुछ किया था। वह चाहती थी कि हम एक दूसरे से दूरी बना लें। हमारे रिश्ते में शुरुआत से ही एक दूसरे को स्वतंत्र निर्णय लेने की पूरी आज़ादी थी, इसलिए मैंने उसकी बात मान ली। हमने एक दूसरे को तीन महीने का समय दिया और हर महीने सिर्फ एक बार मिलने का वादा किया। एक महीने के बाद जब हम मिले तब उसने मुझे बताया कि वह टिंडर के जरिए कई लोगों से मिली और उनके साथ सेक्स भी कर चुकी है। शुरू में मैं ये सुनकर डर गया कि प्रेरणा डेटिंग ऐप पर किसी मर्द से सिर्फ दो या तीन बार मिलने के बाद ही सेक्स कैसे कर सकती है। हालांकि वो काफ़ी स्मार्ट थी और अपना भला बुरा अच्छे से जानती थी। मुझे ये अच्छे से पता था कि वो किसी भी मुश्किल का सामना खुद से कर सकती है। वहाँ प्रेरणा नए नए लोगों के साथ सेक्स का आनंद ले रही थी, जबकि मैं हस्तमैथुन करके ही खुश था। मैंने उस समय का उपयोग अपने करियर पर ध्यान देने के लिए भी किया। अलग अलग लोगों के साथ सेक्स करने से उसे अलग अलग शरीर और यौन तरीकों का अनुभव करने का मौका मिला। मैं अपनी गर्लफ्रेंड के साथ लंबे समय तक रिलेशनशिप में रह सकता था, लेकिन अलग अलग लोगों के साथ सेक्स करने के बारे में मैंने कभी नहीं सोचा था। हम आखिरकार तीन महीने के बाद मिले। ये तो तय था कि उस दिन हमें अपने रिश्ते को एक मोड़ देना था, यानी या तो हमें ब्रेकअप करना था या फिर रिलेशनशिप को आगे बढ़ाना था। मैंने उससे कहा कि मैं तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ, लेकिन उसकी ऐसी कोई प्लानिंग नहीं थी। उसने मुझसे कहा कि तुम्हारे साथ मुझे जीवन का एक रोमांटिक अनुभव मिला, लेकिन अब मैं जीवन के एक ऐसे पड़ाव पर हूँ जहाँ मैं लंबे समय तक एक रिलेशनशिप को नहीं बनाए रख सकती हूँ। प्रेरणा मेडिसिन की पढ़ाई करने के लिए विदेश जा रही थी। मेरे अलावा अन्य लोगों के साथ शारीरिक रूप से अंतरंग होने के बाद वह समझ गई थी कि किसी एक के साथ प्रतिबद्ध रिश्ते में रहने के लिए अभी और अनुभव की ज़रूरत है। हम एक दूसरे से अलग हो गए और अब संपर्क में नहीं हैं। हमने साथ में जो समय बिताया वह हम दोनों के लिए यादगार था। एक दूसरे से शारीरिक रूप से अलग होने के बाद हम अपने जीवन में प्रेम के अलावा अपनी प्राथमिकताओं के अधिक करीब आ गए हैं। अब चूंकि हम साथ नहीं हैं, इसलिए मैं अपने काम के प्रति अधिक सजग और सामाजिक रूप से अधिक सक्रिय हो गया हूँ। मैं एक नए रिश्ते में प्रतिबद्धता के लिए तैयार हूँ, जैसे कि मैं प्रेरणा के साथ था। तब तक सिंगल रहने में मुझे ज़्यादा मज़ा आ रहा है। मेरे भाई ने मेरे प्रेमी के साथ मारपीट की। द्वारा श्राबोनी बासु मार्च छह, ग्यारह बज के चौवालीस मिनट पूर्वाह्न। सोनल और क्रिश के बीच सब कुछ ठीक चल रहा था कि क्रिश ने एक दिन अचानक बिना कोई वजह बताए सोनल से अपने सारे रिश्ते तोड़ दिए। सोनल इसे बर्दाश्त नहीं कर पाई और उसने एक बड़ा कदम उठा लिया। क्रिश और मैं एक ही ऑफिस में काम करते थे और अच्छे दोस्त भी थे। हमारी दोस्ती जल्द ही प्यार में बदल गई। सब कुछ अच्छा चल रहा था, लेकिन महज कुछ ही महीनों बाद क्रिश को यह लगने लगा कि हमारे रिश्ते की कोई मंजिल नहीं है। मेरे हिसाब से सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था आई और फिर एक दिन उसने ऐलान कर दिया कि हमारे बीच अब सब कुछ खत्म। बस सब कुछ ऐसे ही खत्म कर दिया उसने। हमारे बीच कोई लड़ाई या गलतफहमी नहीं थी, इसलिए मुझे समझ ही नहीं आया कि उसने ऐसा क्यों किया। मैंने उससे कहा कि चलो बैठकर बात करते हैं और हमारे बीच जो भी समस्याएं हैं उसे सुलझाने की कोशिश करते हैं, लेकिन उसने मेरी एक न सुनी। उसने मुझसे बात करना बंद कर दिया। उसने मेरी तरफ देखना भी बंद कर दिया। आई सोशल मीडिया पर भी मुझे हर जगह से ब्लॉक कर दिया। आई मैं इस सब से इतनी आहत थी कि शायद ही इसे शब्दों में समझा सकूं। आई क्रिश ने मुझसे सभी संबंध तो तोड़ ही लिए थे, लेकिन वो ऑफिस में मेरे बारे में उल्टी सीधी बातें भी करने लगा। आई उसने अपने सुपरवाइजर से शिकायत की, ये लड़की मुझे अकेला छोड़ती ही नहीं है। मेरे लिए गुस्से पर काबू रखना मुश्किल हो रहा था। आई मतलब आप अपने जीवन से किसी को बिना वजह निकालकर बाहर कर देते हैं और फिर दिखावा करते हैं जैसे कुछ हुआ ही नहीं। मैं ये सब सोचकर पागल हो रही थी। मैंने अपने भाई को इसके बारे में बताया और उसे क्रिश के साथ हुई मेरी व्हाट्सएप चैट, हमारी फोटो और जो भी कुछ था सब भेज दिया। मैं लोगों को ये बताना चाहती थी कि मैं पागल नहीं हूँ। मैं दूसरों को दिखाना चाहती था कि वह भी मुझे हर दो मिनट में मैसेज करता था। मेरी बात सुनते ही मेरा भाई गुस्से में आ गया। वह मुझे बिना बताए ही क्रिश के घर पहुंच गया और उसके साथ बहुत मारपीट की। मुझे क्या पता था कि अगर मैं अपने भाई से इस बारे में बताती हूँ तो वह ऐसा करेगा। लोग मुझसे पूछते हैं, क्या तुम्हारे भाई ने क्रिश को पीटकर अच्छा किया? शायद नहीं, यह अच्छा नहीं था, लेकिन जो क्रिश ने किया शायद वह भी ठीक नहीं था। वैसे भी उसके शरीर पर सिर्फ कुछ चोटें आई थी जो जल्दी ही ठीक भी हो जाएंगी, लेकिन मेरे दिल में जो चोट लगी है उसका क्या? क्या इससे उबरना इतना आसान है? क्या आपको लगता है सोनल ने जो किया वो सही था? तुम हमारे लिए मर चुके हो। द्वारा रजनीश मीना, अप्रैल दस, पौने ग्यारह पूर्वान विवेक ने अपने बॉयफ्रेंड के साथ इंस्टाग्राम पर एक फ़ोटो पोस्ट की जो गलती से उसके माँ बाप के हाथ लग गई। आई तो ऐसा क्या हुआ कि विवेक को अपने मम्मी पापा से खुद को बचाने के लिए पुलिस बुलानी पड़ी? जानिए आखिर हुआ क्या था उस दिन। आई बीस साल के विवेक एक स्टूडेंट हैं और दिल्ली के समलैंगिक समुदाय में काफ़ी सक्रिय हैं। दिल्ली में सर्द सोमवार की एक शाम थी। कॉलेज से लौटकर फ्रेश होने के बाद अभी मैं अपने कमरे में हल्की नींद ले ही रहा था कि मेरा फ़ोन बजा। फ़ोन पर मेरे अंकल थे। उन्होंने मुझसे बात करने के बाद मम्मी को फ़ोन देने को कहा। मैं मम्मी को फ़ोन देकर वापस सोने चला गया। कुछ मिनटों बाद ही मम्मी की जोर जोर से रोने की आवाज़ सुनाई दी। मैं घबरा गया। मैंने बाहर आकर जो नज़ारा देखा वह किसी भयावह सपने से भी ज़्यादा डरावना था। मेरे मम्मी पापा एक साथ बैठे कर मेरा इंस्टाग्राम देख रहे थे। आए एकदम से माहौल में चुप्पी छा गई थी। आए इतनी खामोशी की मेरे दिल की धड़कनें भी मुझे रेलगाड़ी की आवाज़ जैसे लग रही थी। आई मैंने कोई जवाब नहीं दिया। उसका फ़ायदा भी नहीं होने वाला था। आई मेरी माता पिता ने अपने मन में एक कहानी बुन ली थी और अपने हिसाब से शायद एक निर्णय पर भी पहुंच गए थे। आई मेरी किसी भी सफाई से अब कुछ भी न यही बदलने वाला था। आई मेरे मम्मी पापा कभी सोशल नेटवर्किंग साइट्स चेक नहीं करते थे, इसलिए पिछली रात अपने बॉयफ्रेंड समीर के साथ कॉफ़ी डेट की फ़ोटो पोस्ट करते समय मैंने इस बारे में सोचा तक नहीं था। अंकल से फ़ोन पर बात करने के बाद मेरी मम्मी ने मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट और मेरे फ़ोन की फ़ोटो गैलरी चेक की। मैंने अपने लिए इतनी गालियां और ऐसे अपशब्द अपने मम्मी पापा से कभी नहीं सुने थे। मेरी मम्मी ने मुझसे कहा कि तुम हमारे लिए मर चुके हो। मुझ पर चिल्लाने और मेरी बेइज्जती करने के बाद भी उनका गुस्सा कम नहीं हुआ था। वो दो उसके बाद शराब पीनी बैठ गए थे। आए अगर वो उन्होंने अपना गुस्सा कम करने के लिए था तो मुझे उसका कोई फ़ायदा नज़र नहीं आ रहा था, क्योंकि जैसे जैसे रात बढ़ती जा रही थी उन दोनों का पारा भी बढ़ रहा था। आई मैं खुद को बहुत असुरक्षित महसूस कर रहा था। आई उनकी बातों से लगा कि वे मुझे पीट पीट कर अधमरा करने की तैयारी में थे, इसलिए उस वक्त मैं अपने को बचाने के लिए जो कर सकता था वो मैंने किया। सौ नंबर पर फोन आई। इसके बाद मैं दूसरे कमरे में चला गया। वे कुछ भी करने की कोशिश करते तो मैं अंदर से सिटकनी लगा देता, लेकिन तब तक पुलिस आ गई और अब परिस्थितियां मेरे पापा के पक्ष में नहीं थी। वे नशे में थे और मुझे पुलिस के सामने ही ना सिर्फ गाली दे रहे थे बल्कि मारने की भी कोशिश कर रहे थे। आई पुलिसकर्मी ने मुझसे बात की और मेरे पिता को कोने में ले जाकर उन्हें उनके इस व्यवहार के लिए फटकार लगाए और फिर छोड़ दिया। उन्होंने मेरे साथ ऐसा व्यवहार करने की वजह नहीं पता थी और न ही उन्होंने जानने की कोशिश की। आई इसलिए बात सिर्फ यहीं तक रह गई कि मेरे पापा ने नशे में आकर मुझे डराया धमकाया। आई मुझे नहीं मालूम कि यदि पुलिस वालों को पता चलता कि इस सब का कारण मेरा समलैंगिक होना था तो वे मेरे पक्ष में होते भी या नहीं। वो मेरी जिंदगी की सबसे लंबी रात थी। एक एक सेकंड पूरे दिन के बराबर लग रहा था। मैं काफ़ी देर तक माँ का रोना धोना और पिता की गालियाँ सुनता रहा। मैं अपने कमरे में अकेला, डरा सहमा, भूखा प्यासा बैठा रो रहा था। मुझे लग रहा था इस रात की कभी सुबह नहीं होगी। मैंने पूरी रात उनके सोने या मुझे बाहर आने के लिए कहने का इंतज़ार किया, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। कहने की ज़रूरत नहीं है कि मैं उनसे बिल्कुल अलग हो गया। वे मुझसे रुखेपन से बात करने लगे। अब मैं कहीं आने जाने और अपनी अन्य ज़रूरतों के लिए अपने इंटर्नशिप के पैसे पर निर्भर था। काफ़ी समय बीतने के बाद भी चीज़ें बेहतर नहीं हुई। मैं अपनी इंटर्नशिप को बदलकर जॉब में आ गया। मेरे माता पिता ने मुझे जिद छोड़कर एक सामान्य पुरुष बनने के लिए मनाने की कोशिश की। काश मैं उन्हें समझा पाता कि मैं जो हूँ उसमें मैं कितना सामान्य महसूस करता हूँ। चूंकि मैं आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर नहीं था, इसलिए मेरे पास अपने माता पिता के साथ रहने के अलावा कोई अन्य विकल्प नहीं था। मैंने धैर्यपूर्वक वह सब सहा जो मैं सह सकता था। मैं इस उम्मीद में था कि एक दिन उनका नजरिया बदलेगा, लेकिन मैं गलत था। इस दौरान मेरी माँ रोज मुझ पर चिल्लाती रही और एक दिन उन्होंने मुझे खाना बनाने वाले गर्म चिमटे से जला दिया। मैं बचने के लिए भागा और दरवाज़ा बंद कर लिया। जलने की पीड़ा उतनी दर्दनाक नहीं हो रही थी जितना यह एहसास कि मेरे माता पिता मुझे समझ नहीं पा रहे हैं। मैंने अपने दो दोस्तों को फ़ोन किया जिन्हें मेरी स्थिति के बारे में मालूम था और उनसे पूछा कि क्या मैं उनके यहाँ आ सकता हूँ। उन्होंने हामी भर दी। मैंने बैग में अपने कपड़े, पहचान पत्र और ज़रूरी कागजात रखे, कैब बुक की और घर से निकल गया। उस दिन के बाद मैंने पीछे मुड़कर अभी तक नहीं देखा। कुछ दिन बीतने के बाद मैंने अपने ऑफिस के पास ही किराए पर घर ले लिया। मेरे माता पिता ने मुझे कई बार फ़ोन किया, लेकिन मैंने कोई जवाब नहीं दिया। अभी यह फैसला नहीं कर पा रहा हूँ कि आगे क्या करना है। आए जल्दीबाजी के कारण कई बार प्लान खराब भी हो जाते हैं। किसी सस्ते कॉलेज में पत्राचार कोर्स के लिए मुझे अपना कॉलेज कोर्स छोड़ना भी पड़ सकता है। हालांकि मुझे अपने फैसले पर अफसोस नहीं है। मैंने वही किया जो मुझे अपने बचाव के लिए करना चाहिए था। दुख बस इसी बात का है कि काश इस सब नहीं होता। आई।